जय हिंद साथियों, नमस्कार, नमस्ते, गुड इवनिंग। आप सभी साथियों का GK CLASSES में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। तो सभी साथी जल्दी से क्लास में जुड़ जाएँ और जितना हो सके क्लास को शेयर कर दीजिए, क्योंकि बहुत ही शानदार क्लास होने वाला है। और आज की इस क्लास में हम लोग छंद के बारे में बात करने वाले हैं। तो अगर आप यूपी टेट, सी टेट या सुपर टेट, इसके अलावा अन्य किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो यह क्लास आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्लास होने वाला है। तो सभी लोग जल्दी से क्लास में जुड़ जाएँ, ठीक है। तो आप लोग एक बार क्लास को शेयर कर देंगे और सभी लोग क्लास में जुड़ने का पूरा प्रयास करेंगे। क्लास की शुरुआत करूं उससे पहले आप सभी साथियों से निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जो भी साथी नए हैं वो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि न्यू और लेटेस्ट अपडेट आपको समय के अनुसार मिलता रहे। इसके अलावा अगर क्लास आपको पसंद आता है तो क्लास को लाइक करें, अपने सभी साथियों में शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि क्लास आपको कैसा लगा। इसके अलावा अगर आप कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आपका स्वागत है। हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन करें, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इससे ये फ़ायदा होगा कि अगर आपको क्लास का पीडीएफ फाइल चाहिए तो इस टेलीग्राम चैनल पे आपको बिल्कुल फ्री में पीडीएफ फाइल मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं हम लोग और बात कर रहे हैं हम लोग छंद के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि छंद क्या होता है और इसका प्रयोग या इसका उपयोग हिंदी साहित्य में क्यों किया जाता है। तो साथियों, छंद जो है ये हिंदी साहित्य कोश के अनुसार वर्णों की संख्या, क्रम, मात्रा गणना तथा यति गति से संबंध रखने वाली नियम सृष्टि से नियोजित पद रचना छंद कहलाती है। छंद क्या होता है? हिंदी साहित्य कोश के अनुसार वर्णों की संख्या और क्रम मात्रा गणना तथा यति गति से संबंध रखने वाला एक नियम से नियोजित पद रचना है ना, एक नियम से नियोजित पद रचना, उस पद रचना को ही हम लोग छंद कहते हैं। गद्य का नियामक यदि व्याकरण है तो छंद पद यानी काव्य की रचना का मानक है। जिस प्रकार से गद्य का नियामक यदि व्याकरण होता है तो उसी प्रकार छंद यानी पद या काव्य की रचना का मानक है और पद रचना का जो समुचित ज्ञान है वो आपका छंद शास्त्र के अध्ययन द्वारा ही संभव है। छंद आपका हृदयगत सौंदर्य जागृत करती है और छंदोबद्ध रचना में अधिक स्थायित्व होता है। हिंदी में छंद शास्त्र का अत्यधिक विकास हुआ है।
छंद आपका जो है या हृदयगत सौंदर्य जागृत करता है और इसकी रचना से इसके जो छंदबद्ध रचना होती है उसका अधिक स्थायित्व होता है। वैसे तो छंद के अनेक प्रकार हैं, किंतु छंदों को हम प्रमुख तीन भागों में विभाजित करते हैं और वो तीन भाग कौन से हैं आइए जानते हैं। इसमें पहला भाग है आपका मात्रिक छंद। मात्रिक छंदों में मात्राओं की गणना की जाती है। मात्रा गणना पे आधारित छंद मात्रिक छंद कहलाते हैं। इसके नाम से ही स्पष्ट हो रहा है इस प्रकार का छंद जो मात्राओं पे आधारित हो, जिसके अंतर्गत मात्राओं की गणना की जाती है, वो आपका मात्रिक छंद कहलाता है। इनमें अक्षरों या वर्णों की संख्या भिन्न हो सकती है, किंतु मात्राएं जो हैं इसमें वो निर्धारित नियम के अनुसार ही होनी चाहिए। ठीक है, अगला है आपका वर्णिक छंद। जिन छंदों में अक्षरों की गणना होती है उन्हें वर्णिक छंद कहते हैं। अर्थात वर्णों की गणना तथा लघु गुरु वर्णों का स्थान नियत हो वर्णिक छंद कहलाते हैं। इसमें हम लोग मात्राओं को महत्व नहीं देते हैं, इसमें हम केवल अक्षरों यानी वर्णों को महत्व देते हैं, इसलिए इसे हम लोग वर्णिक छंद कहते हैं। और तीसरा आपका है मुक्त छंद, यानी ऐसा छंद जिसमें वर्णिक या मात्रिक प्रतिबंध ना हो, मुक्त छंद कहलाता है। ना तो इसमें हम लोग अक्षर या वर्ण को महत्व देते हैं, ना ही इसमें मात्राओं को महत्व दिया जाता है। इनमें दोनों ही प्रतिबंध रहते हैं। इस प्रकार की जो छंद होती है उसे हम लोग मुक्त छंद कहते हैं। और उदाहरण के रूप पे निराला की जूही कली मुक्त छंद है। निराला जो है उनकी एक रचना है जूही की कली, जो कि एक मुक्त छंद है। ना तो इसमें मात्राएं हैं और ना ही इसमें, कहने का मतलब मात्राएं तो हैं लेकिन इसमें जो मात्राओं का नियम है वो भी शामिल नहीं है और ना ही इसमें वर्णिक यानी अक्षरों का नियम शामिल है। ये एक प्रकार का मुक्त छंद है। अब बात करें तो जिस छंद के चारों चरणों में एक समान वर्ण हो ऐसे छंद को हम लोग सम छंद कहते हैं, और जिस छंद के प्रथम और तृतीय चरण एक समान हो उसे अर्ध सम छंद कहते हैं। जिस छंद के चारों चरण भिन्न भिन्न लक्षणों से युक्त हो उसे विषम छंद कहते हैं। तो तीन बातें आपको याद रखना है कि जिस छंद के चारों चरणों में एक समान वर्ण हो, एक समान वर्ण का मतलब ये एक जैसे वर्ण हो चारों चरणों में, प्रथम चरण में भी एक जैसा वर्ण हो, दूसरे में भी, तीसरे में भी, चौथा में भी, यानी चारों चरणों में आप देखेंगे तो एक समान वर्ण होगा और इस प्रकार का जो छंद होता है उसे हम सम छंद कहते हैं।
दूसरा है आपका कि जिस छंद के प्रथम और तृतीय चरण एक समान हो, पहला और तीसरा चरण एक समान हो, दूसरा और चौथा अलग हो, इस प्रकार के छंद को अर्धसम छंद कहते हैं, यानी आधा समान और आधा समान नहीं होता है। ठीक है, पहला और तीसरा चरण आपका समान होगा, दूसरा और चौथा भिन्न होगा। तीसरा है जिस छंद के चारों चरण भिन्न हो, ऐसा छंद जिसके चारों चरण भिन्न हो उसे हम लोग विषम छंद कहते हैं, यानी अलग अलग चरण होने पर उसे हम क्या कहेंगे, विषम छंद कहेंगे। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और कुछ प्रमुख छंदों का परिचय के बारे में बात करते हैं जो आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं में बार-बार पूछा जाता है और इनसे संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न आपके हर प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जाता है। जिन प्रमुख छंदों को हम आज की इस क्लास में चर्चा करेंगे साथियों, उनमें से ही आपके परीक्षाओं में प्रश्न पूछा जाता है और ये भी बताऊंगा कि किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, तो चलिए जानते हैं और सबसे पहले बात करते हैं चौपाई की। चौपाई के बारे में आपने सुना होगा, आपने हनुमान चालीसा और रामायण में ये सब आपने पढ़ा होगा। चौपाई जो होती है, सबसे पहले हम बात करते हैं चौपाई क्या होती है। चौपाई एक मात्रिक छंद है क्योंकि इसमें भी मात्राओं का ही गणना किया जाता है। इसके चार चरण होते हैं, इसलिए इसे चौपाई कहते हैं तथा इसके प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती है। ध्यान दीजिएगा साथियों, चौपाई आपकी एक मात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं और इसके जो प्रत्येक चरण होता है उसमें सोलह मात्राएं होती हैं। पहले चरण की तुक दूसरे से तथा दूसरे, सॉरी, तीसरे चरण की तुक चौथे से मिलती है। मतलब ये कि जो पहला चरण है उसका अंतिम शब्द दूसरे चरण के अंतिम सॉरी दूसरे चरण से मेल खाता है और तीसरे चरण की जो अंतिम शब्द होता है वो दूसरे चरण के या चौथे चरण की अंतिम शब्द से मेल खाता है। यानी कहने का मतलब यह है कि जो चार चरण है वो आपस में मेल खाते हैं, आपस में मिलते जुलते रहते हैं। आई बात समझ में? तो ये आपका चौपाई कहलाता है और इसके अंत में दो गुरु और दो लघु होते हैं, या तो दो गुरु होंगे या दो लघु चिन्ह होंगे। ठीक है, तो ये इसकी पहचान है, है ना। तो चौपाई की क्या पहचान है कि चौपाई एक मात्रिक छंद है, इसके चार चरण होते हैं तथा इसके प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं। इसके अलावा पहले चरण की तुक दूसरे से और तीसरे चरण की तुक चौथे से मेल खाती है और इसके अंत में दो लघु या दो गुरु चिन्ह होते हैं। उदाहरण से इसे समझते हैं, जैसे प्रबसी नगर की जय सब काजा, हृदय राखी कौशलपुर राजा। गरल सुधार पु अमिय मिताई, गौपद सिंधु अनल शीतलाई। तो प्रबसी नगर की जय सब काजा, हृदय राखी सब कौशलपुर राजा। गरल सुधारिपु अमिय मिताई, गौपद सिंधु अनल शीतलाई। ये आपका चौपाई है। इसमें देखिए आप, अंत में दो लघु चिन्ह हैं और इसका जो प्रथम तुक है यानी प्रथम चरण जो है वो द्वितीय यानी दूसरे चरण से मेल खाता है। देखिए यहाँ पे काजा है तो यहाँ पे राजा है। इसी प्रकार से तीसरा चरण का जो तुक है वो देखिए मिताई, तो यहाँ पे है शीतलाई। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि इसमें जो चारों चरण होते हैं वो एक दूसरे से मेल खाते हैं। पहला चरण दूसरे से मिलता होगा और तीसरा चरण चौथे से मिलता होगा। तो ये तो हो गई इसकी पहली पहचान। दूसरी पहचान, इसकी चार चरण होते हैं, ठीक है। और तीसरी कि इसके प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं। अब आप कहेंगे कैसे, तो आइए देखते हैं कि कैसे इसके एक चरण में चार सोलह मात्राएं हैं। सोलह मात्राएं कैसे हैं, आइए मैं आपको गिन के बताता हूं, ठीक है। इससे पहले एक चीज आप जान लीजिए कि मात्राओं की गणना करते समय जो आपके ह्रस्व स्वर होते हैं वो एक मात्रिक होते हैं और जो आपके दीर्घ स्वर होते हैं वो दो मात्रिक होते हैं। यानी अगर कहीं पे ह्रस्व स्वर है तो उसे एक गिना जाएगा, लेकिन अगर कहीं दीर्घ स्वर है तो उसे दो गिना जाएगा। आई बात समझ में? आइए आप देखते हैं। जैसे प्रवेशी नगर कीजे सब काजा, पहला चरण है और इस चरण में आप देखिए प्र एक मात्रा, बी एक मात्रा, सी एक मात्रा, कितने मात्रा हो गए? तीन मात्रा हो गया। नगर एक मात्रा, ग सॉरी नगर में गलती हो गया, न एक मात्रा, ग एक मात्रा, र एक मात्रा, तो तीन मात्रा तो प्रवसी में हो गए और तीन मात्रा आपके नगर से हो गए, ठीक है। कीजे, कीजे में देखिए, कीजे में यहाँ पे बड़ी ई की मात्रा है तो इसे दो गिना जाएगा, तो दो तो ये हो गया। जे पे एक ही मात्रा है तो इसे, इसे क्या गिना जाएगा, इसे आप एक ही गिनेंगे, तो दो और एक तीन, तीन तो ये हो गया, तीन तीन छः और तीन नौ हो गया, ठीक है।
सब, सब में देखिए आप, सब में दो मात्राएं हैं, ठीक है, सा एक मात्रा, ब एक मात्रा, तो सब हो गया। काजा में देखिए, काजा में का, का पे आ की मात्रा है इसलिए यहाँ पे दो होगा, जा पे भी आ की मात्रा इसलिए यहाँ पे दो होगा, तो दो दो चार हो गया। अब इन सभी मात्राओं को आप गिनिए, चार दो छः, छः तीन नौ और नौ छः पंद्रह। I think एक गलती हो गई हमारे से, ये जो आपका जे है यहाँ पे भी आपका दो मात्रा होगा, तो ये आपका चार हो जाएगा, ठीक है, ये आपका चार हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे ए की मात्रा है, यहाँ पे किसकी मात्रा है, ए की मात्रा है, और ए आपका दीर्घ स्वर है, ए आपका दीर्घ स्वर है, इसलिए इसे भी दो मात्रा गिना जाएगा। एक बार मैं फिर से आपको बता देता हूँ साथियों, तो कैसे मात्राओं की गणना करना है, चलिए देख लीजिए एक बार फिर से। प्रबसी जो है इसमें देखिए प्र एक मात्रा हुआ, बी यहाँ पे छोटी की मात्रा है यानी हर हरस्वर है इसलिए यहाँ पे एक मात्रा होगा, सी यानी छोटी यहाँ पे भी हरस्वर है यानी एक मात्रा होगा, तो यहाँ पे तीन मात्रा हो गया। नगर में भी आपका तीन मात्रा होगा, क्यों? क्योंकि न में आ की मात्रा है, ग में भी आ की मात्रा है और र में भी आ की मात्रा है, तो ये एक मात्रिक हुआ, एक मात्रिक होने से यहाँ पे तीन मात्रा हुआ, ठीक है। कीजे में यहाँ पे चार मात्रा होगा, क्यों? क्योंकि आपका जो की है इस पे बड़ी की मात्रा है, जे पे आपका एक की मात्रा है जो कि दीर्घ स्वर है, इसलिए यहाँ पे दो, दो मात्रा होगा, द्विमात्रिक, तो दो और दो चार हो गया। सब, सब पे आपका दो मात्रा होगा, क्यों? क्योंकि स आपका एक मात्रिक है, बे भी आपका एक मात्रिक है। काजा में देखिए आ की मात्रा है और आ आपका दीर्घ स्वर है, इसलिए यहाँ पे दो मात्रा होगा, तो दो और दो चार, यहाँ पे आपका चार हो गया। तो एक जो प्रथम चरण है उसमें मात्राओं की गिनती करने पर कितना आया, चार दो छः, छः दो, छः चार दस और दस तीन तेरह, तेरह तीन सोलह, यानी कितने मात्राएं आ गए, सोलह। तो प्रत्येक चरण में आपको सोलह मात्राएं मिलेंगी। अगर आप चारों चरणों को मात्राओं की गणना करेंगे तो आपको प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं मिलेंगी। इसी प्रकार से ओम हनु हनु हनुमंत हटीले बरही मारु ब्रज के कीले, ये भी आपकी एक चौपाई है और इस चौपाई के जो प्रत्येक चरण है उसमें भी आपका क्या है, इसमें भी आपका सोलह मात्रा है। आई बात समझ में? ठीक है। तो चौपाई एक मात्रिक छंद होता है, इसके चार चरण होते हैं और इसके प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं और अब हम लोग बात करते हैं रोला के बारे में कि रोले में कि रोला क्या होता है।
तो साथियों, रोला जो होता है ये भी आपका मात्रिक छंद है और इसके प्रत्येक चरण में 24 मात्राएं होती हैं। प्रत्येक चरण में 11 तथा 13 हैं और प्रत्येक चरण के अंत में दो गुरु या लघु वर्ण आते हैं। ठीक, तो रोला एक मात्रिक छंद है और प्रत्येक चरण में 24 मात्राएं होती हैं, जिसमें प्रत्येक चरण में 11 तथा 13 मात्राएं होती हैं और इसके प्रत्येक चरण के अंत में दो गुरु या लघु वर्ण आते हैं। आई बात समझ में? आइए अब देखते हैं। हे देवी, यह नियम सृष्टि में सदा अटल है, रह सकता है वह ही सुरक्षित जिसमें बल है। निर्बल का है नहीं जगत में कहीं ठिकाना, रक्षा साधन उसे प्राप्त हो चाहे नाना। तो ये आपका एक रोला है और इसमें मात्राओं की गणना की जाए तो देखिए, हे आपका है, देवी है, तो हे देवी यह नियम सृष्टि में सदा अटल है। इसकी प्रत्येक चरण की अगर आप गणना करेंगे तो इसमें आपको 24 मात्राएं प्राप्त होंगी, है ना। हे, हे में देखिए किसकी मात्रा है, ए की मात्रा है, तो ये आपका दीर्घ स्वर है यहाँ पे, इसलिए दो गिना जाएगा। तो हे पे तो हो गया दो मात्रा। देवी की बात किया जाए तो देवी पे भी आपका ध्यान दें तो देवी पे भी दो दो मात्रा है, यानी चार मात्रा देवी पे हो गया। यह पे आपका दो मात्रा है, नियम पे आपकी तीन मात्रा है। सृष्टि में देखिए आप, सृष्टि की बात किया जाए तो यहाँ पे भी आपका समय रे की मात्रा है, यानी एक मात्रा हुआ, और यहाँ पे छोटी की मात्रा है और फिर श है, आधा श है, तो यहाँ पे भी आपका दो मात्रा हुआ। और मैं, मैं की बात किया जाए तो यहाँ पे भी आप देखेंगे तो इसमें भी दो मात्रा है। सदा में आपका देखा जाए तो तीन मात्रा है और अटल में देखा जाए तो तीन मात्रा है, है में देखा जाए तो दो मात्रा है। तो दो तीन पाँच, पाँच तीन आठ, आठ दो दस, दस दो बारह, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह और सोलह सत्रह, सत्रह सात चार इक्कीस और इक्कीस और इक्कीस के बाद में अगर आप देखेंगे बाईस तेईस, तेईस मात्राओं की गिनती हमने कर लिया है। एक बार फिर से इसकी गिनती करते हैं, कहीं गलत हो गया होगा तो इसकी मात्राओं की गिनती हम एक बार फिर से करते हैं, ठीक है। हे में आपका दो मात्रा हो गया, देवी में आपके चार मात्रा हो गया, एक सेकेंड इसमें जगह नहीं है, यह दिक्कत करता है, ठीक है। हाँ, तो हे में आपके दो मात्रा हो गया, देवी में आपके चार मात्रा हो गया, ठीक है, देवी में आपके चार मात्रा हो गया। यह, यह में आपके दो मात्रा हो गया, नियम में आपके तीन मात्रा हो गया, सृष्टि में भी आपके तीन मात्रा होगा, क्योंकि इसमें स में आधा रे है, ट है और फिर छोटी की मात्रा है और श है, ठीक है।
में में आपका दो मात्रा है, सदा में आपके तीन मात्रा है, अटल में भी तीन मात्रा है और है में भी आपके दो मात्रा है। तो दो तीन पाँच हो गया, पाँच तीन आठ हो गया, आठ दो दस हो गया, दस तीन तेरह, तेरह तीन हो गया सोलह, सोलह दो हो गया अट्ठारह और अट्ठारह चार हो गया बाईस, बाईस तेईस चौबीस, बाईस दो हो गया चौबीस। तो एक चरण में चौबीस मात्राएं यहाँ पे प्राप्त हो गया। तो ये है आपका रोला। तो रोला में एक चरण में चौबीस मात्राएं होती हैं, ठीक है। इसमें ग्यारह और तेरह, ग्यारह मात्राएं पे यति होती है और तेरह मात्रा पे भी यति होती है। तो यहाँ पे ग्यारह मात्रा होने के बाद में एक देश होगा, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं आप, हे देवी यह नियम तीन दो पाँच, पाँच चार नौ, नौ दो ग्यारह। तो यहाँ पे देखेंगे ग्यारह मात्रा होने के बाद में कामा है, तो ग्यारह और तेरह यहाँ पे यति होती है ग्यारह तेरह मात्राओं पे। तो रोला क्या है, एक मात्रिक छंद है और इसके प्रत्येक चरण में चौबीस मात्राएं होती है, प्रत्येक चरण में ग्यारह तथा तेरह मात्राएं होती है, ठीक है। तो I hope आपको रोला समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं और हम अब हम लोग बात करते हैं हरिगीतिका क्या होता है। तो हरिगीतिका की बात किया जाए तो यह भी एक मात्रिक छंद है और इस छंद के प्रत्येक चरण में अट्ठाईस मात्राएं होती हैं। सोलह तथा बारह मात्राओं पर यति तथा अंत में लघु गुरु का प्रयोग प्रचलित है। तो क्या-क्या जानने को मिला हमें इस हरिगीतिका से? हरिगीतिका से हमें ये मालूम चला कि यह एक तो मात्रिक छंद है, पहली बात तो। दूसरी बात कि इसके प्रत्येक चरण में अट्ठाईस मात्राएं होती हैं। तीसरी बात कि ये सोलह तथा तेरह, सोलह तथा बारह मात्राओं पे यति होता है तथा अंत में इसके क्या होता है कि लघु गुरु का प्रयोग प्रचलित होता है। यही भांति गौरी असीम सुनी, सिया सहित ही हर्षि अली। तुलसी भवानी पूजनी, पुनि पुनि मुदित मन मंदिर चली। एही भांति गौरी असीम सुनी, सिए सहित ही हर्षि अली। तुलसी भवानी पूजी, पुनि पुनि मुदित मन मंदिर चली। अगर आप इसके प्रत्येक चरण में मात्राओं की गणना करेंगे तो आपको अट्ठाईस मात्राएं प्राप्त होगा। कैसे होगा, आइए देखते हैं। तुलसी में देखिए, तुलसी में देखेंगे तो तू पे दो मात्राएं हो चुकी है, क्योंकि यहाँ पे द्विमात्रिक है, ऊ है, ठीक है, ऊ का प्रयोग हुआ है इसलिए द्विमात्रिक होगा। तुलसी, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये तो आपका छोटा ऊ का मात्रा है, यानी ये आपका ह्रस्व स्वर है और ह्रस्व स्वर आपके एक मात्रिक होता है, तो एक मात्रा तो आपका ये हो गया। ले पे एक मात्रा होगा क्योंकि ले में ए की मात्रा है तो एक ये हो गया, एक एक दो हो गया। सी में आपके दो मात्रा होगा क्योंकि यहाँ पे दीर्घ स्वर है, तो दो और दो चार, तुलसी में चार मात्रा हो गया।
भवानी में देखिए भा पे एक मात्रा है, वा में दो मात्रा होगा क्योंकि दीर्घ स्वर है, नी में भी एक मात्रा होगा, ही में भी एक मात्रा होगा क्योंकि यहाँ पे ह्रस्व स्वर है। तो एक एक दो, दो और दो चार, एक पाँच, भवानी में पांच मात्रा हो गया। पूजी में बात करें तो यहाँ पे देखिए बड़ा ऊ की मात्रा है और छोटी ई की मात्रा है, तो यहाँ पे दो और एक तीन मात्रा यहाँ पे हो गया। फिर इधर बात किया जाए तो यहाँ पे दो मात्रा होगा क्योंकि छोटा ऊ की मात्रा है और छोटी की मात्रा, तो दो इसमें हो गया, दो इसमें हो गया। मुदित, मुदित में देखा जाए तो यहाँ पे छोटी की छोटा ऊ का मात्रा है और फिर यहाँ पे छोटी की मात्रा है और तय है, तो यहाँ पे तीन हो गया। मन की बात किया जाए तो दो हो गया। मंदिर की बात किया जाए तो मंदिर में यहाँ पे देखिए एक दो और छोटी की मात्रा दी पे तो तीन और है यहाँ पे चार मात्रा है। चली में देखा जाए तो एक और दो तीन मात्राएं यहाँ पे हैं। अब इन सभी मात्राओं की काउंटिंग करते हैं हम लोग, तो पाँच चार पाँच हो गया नौ, नौ दस ग्यारह बारह, नौ तीन बारह हो गया, बारह दो चौदह हो गया, चौदह दो सोलह हो गया, सोलह और सोलह और तीन उन्नीस हो गया, उन्नीस और दो बीस इक्कीस हो गया, इक्कीस चार पच्चीस हो गया और पच्चीस और तीन अट्ठाईस हो गया। तो यहाँ पे टोटल मात्राएं कितनी हो गई, अट्ठाईस। तो ये है हरिगीतिका की पहचान। आई बात समझ में? यह मात्रिक छंद है और इस छंद के प्रत्येक चरण में अट्ठाईस मात्राएं होती है। मैंने आपको मात्राओं की गणना करके बता दिया कैसे मात्राओं की गणना की जाती है, ठीक है। आ गई बात समझ में। और सोलह तथा बारह मात्राओं पे यहाँ पे यति होती है, तो आप देख सकते हैं कि चार पाँच नौ, नौ तीन बारह, बारह दो चौदह और चौदह दो सोलह। देखिए पुनी तक आपकी सोलह मात्राएं हैं और मुदित से सॉरी मुदित से चली तक आपके बारह मात्राएं हैं। जे आप गिन सकते हैं चार तीन सात, सात दो नौ और नौ तीन बारह, बारह मात्राएं हैं। सोलह और बारह मात्राओं पे यति होती है। आई बात समझ में? आगे बात करें और अब हम लोग बात करते हैं दोहा के बारे में। दोहा क्या होता है? दोहा आपका अर्धसम मात्रिक छंद है, ठीक है। आई बात समझ में? दोहा आपका अर्धसम मात्रिक छंद है। दोहा में चौबीस मात्राएं होती हैं, याद रखिएगा, दोहा में चौबीस मात्राएं होती हैं। इसके प्रथम तथा तृतीय जो कि विषम चरण होता है इसमें तेरह तेरह मात्राएं होती हैं और दूसरे तथा चौथे चरण जो कि सम होता है उसमें ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं।
समचरणों के अंत में लघु भी होता है। तो क्या समझे आप? आपने दोहा से क्या समझा? दोहा आपका अर्ध सम मात्रिक छंद होता है। दोहा में 24 मात्राएं होती हैं। इसके प्रथम तथा तृतीय यानी जो कि विषम चरण होता है उसमें तेरह तेरह मात्राएं होती हैं और दूसरे तथा चौथे चरण जो कि सम होता है उसमें ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं और सम चरण के अंत में लघु होता है यानी लघु चिन्ह होता है। आई बात समझ में? आइए अब इसको उदाहरण से समझते हैं। उदाहरण है, एक दोहा है, पवन तनय संकट हरन मंगल मूरति रूप, राम लखन सीता सहित हृदय बसहि सुरभूप। तो पवन तनय संकट हरन मंगल मूर्ति रूप, राम लखन सीता सहित हृदय बसहि सुरभूप। ये एक दोहा है और इस दोहा में आप देखेंगे तो 24 मात्राएं हैं। इसके प्रथम तथा तृतीय जो कि विषम चरण है उसमें तेरह तेरह मात्राएं होगा। आप कहेंगे कैसे, तो देख लीजिए साहब, पवन, पवन में आपके तीन मात्रा हो गया, बोलिए हाँ। तनय में आपके तीन मात्रा हो गया, बोलिए हाँ। संकट में आपके चार मात्रा हो गया, बोलिए हाँ। और हरण में आपके तीन मात्रा हो गया, बोलिए यस। अब जोड़ लीजिए आप, चार तीन सात, सात तीन दस और दस तीन तेरह हो गया, तेरह मात्रा। पहले चरण में तेरह मात्रा कंप्लीट। आइए तीसरे चरण की बात करते हैं। राम लखन सीता सहित, देखिए राम में तीन मात्रा, बोलिए यस। लखन में तीन मात्रा, बोलिए यस। सीता में चार मात्रा, बोलिए जी। सहित में देख लीजिए आप तीन मात्रा, कहेंगे यस। तो चार तीन सात, सात तीन दस, दस तीन तेरह हो गया तेरह। तो इसके पहले और तीसरे चरण में तेरह मात्रा होता है। आई बात समझ में? दोहा में प्रत्येक चरण में चौबीस मात्रा होता है, लेकिन इसके जो प्रत्येक चरण होता है उसमें आपके तेरह और ग्यारह मात्रा होता है, यानी तेरह और ग्यारह मात्राओं पे यति होती है। आई बात समझ में? तो मैंने आपको पहला और तीसरा चरण दोनों में मात्राओं की गिनती करके बता दिया, और आप चाहे तो घर पर इसको लिख कर गिनती कर सकते हैं और आप देखेंगे तो आपको तेरह मात्रा मिलेगा। पवन तनय संकट हरण में यहाँ से लेकर यहाँ तक तेरह मात्राएं हैं और राम लखन सीता सहित यहाँ से लेकर यहाँ तक भी तेरह मात्राएं हैं। यहाँ तक कंप्लीट।
अब बात करते हैं दूसरे और चौथे चरण जो कि सम होता है। पहला और तीसरा आपका विषम होता है, दूसरा और चौथा आपका सम होता है। अब यहाँ पे देखिए मंगल में चार मात्राएं हैं। मूर्ति, मूर्ति में देखिए भैया दो और दो चार एक पांच मात्रा है, बोलिए यास। और रूप में देखिए आप दो मात्रा है, तो पाँच चार नौ और नौ दो ग्यारह हो गया, ग्यारह पूरा। हृदय में आपके तीन मात्रा है। बसही, बसही में आपके देखेंगे तो यहाँ पे भी तीन मात्रा है, ठीक है। सुर भूप, सुर यहाँ पे दो हो गया और दो चार और एक पाँच, यहाँ पे आपके पांच मात्रा है, तो पाँच तीन आठ और आठ तीन होता है भैया ग्यारह। तो आई बात समझ में, तो यहाँ पे भी आपके ग्यारह मात्रा है और ये आपका समचरण होता है। तो आ गया समझ में दोहा। अब हम लोग बात करते हैं सोरठा के बारे में। सोरठा क्या होता है, ठीक है। तो सोरठा जो होता है ये दोहे का उल्टा होता है, उल्टा होता है। सोरठा दोहे का उल्टा होता है। यह अर्ध सममात्रिक छंद है। इसके विषम चरण में जो कि प्रथम और तृतीय होता है उसमें ग्यारह तथा द्वितीय चरण जो कि आपका सम होता है उसमें आपके तेरह मात्राएं होती हैं। विषम चरण के अंत में गुरु तथा लघु चिन्ह आता है। तो जो सोरठा होता है वो दोहा का उल्टा होता है, है ना। दोहा में प्रथम तथा तृतीय चरण में आपके तेरह तेरह मात्राएं होता है और ये चरण आपका विषम होता है। लेकिन सोरठा में आपके प्रथम और तृतीय चरण में ग्यारह ग्यारह मात्रा होता है और ये आपका सम होता है। दोहा में दूसरे तथा चौथे चरण जो कि सम होता है उसमें ग्यारह ग्यारह मात्रा होता है, जबकि सोरठा में आपके दूसरे तथा चौथे चरण में तेरह तेरह मात्रा होता है और ये आपका विषम होता है। तो जो आपके दोहा में सम होता है वो सोरठा में विषम होता है, जो आपके दोहा में सम हो, विषम होता है वो सोरठा में सम होता है। आई बात समझ में? तो एक उदाहरण से इसे समझते हैं कि कुंद इंद समदेह उमा रमन करुणा अयन, जाहि दीन पर नेहु करहु कृपा मर्दन मयन। क्या समझे? कुंद इंद समदेह उमा रमन करुणा अयन, जाहि दीन पर नेहु करहु कृपा मर्दन मयन। अब इसे हम लोग गिनते हैं और गिनने के बाद में आपको पता लगेगा कि कुंद, कुंद में आप देखेंगे तो यहाँ पे तीन, इंदु, इंदु में भी आप देखेंगे तीन और सम में देखेंगे दो और देह पे देखेंगे आप तीन। तो तीन तीन छः हो गया, छः तीन नौ हो गया, नौ और दो हो गया ग्यारह। तो इसके प्रथम चरण में ग्यारह मात्रा हो गया।
ठीक है, आप कहेंगे कैसे भैया, तो देखिए कुंद में आपके तीन मात्रा है, इंदु पे आपके तीन मात्रा है और सम पे आपकी दो मात्रा है, देह पे आपकी तीन मात्रा है। तो तीन तीन छः और छः तीन नौ और नौ दो ग्यारह हो गया। तो पहले चरण में ग्यारह मात्रा कंप्लीट। दूसरा देख लीजिए आप, जाही, यहाँ पे आप देखेंगे दो और एक तीन, तीन मात्रा हो गया। दिन में आप देखिए तीन मात्रा छः, नेहू पे आप देख लीजिए दो और दो चार, छः चार दस हो गया। सॉरी एक सेकंड, अच्छा ये आपका प्रथम और तृतीय, हाँ तृतीय है तो देखिए जाही तो दो और एक तीन यहाँ पे हो गया आपका। दिन पे देखेंगे तो दिन पे आपका दो है क्योंकि यहाँ पे बड़ी यानी दीर्घ स्वर है, और एक तीन यहाँ पे भी हो गया, पर पे आपका यहाँ पे दो हो गया, तो तीन तीन छः, छः दो आठ। और नेहू में आप देखेंगे तो ये हु जो है यहाँ पे दो मात्रा है और ने, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा तीन तीन छः, छः दो आठ और आठ तीन ग्यारह, ये आपका ग्यारह मात्रा कंप्लीट हो गया। तो सोरठा में आप समझ में आ गया मात्राओं की गणना कैसे की जाती है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हम लोग बारहवें के। बारहवें क्या होता है, बारहवें क्या होता है? बरवय छंद अर्धसम मात्रिक छंद है और इसके प्रथम तथा तृतीय चरण जो कि विषम होता है उसमें बारह बारह तथा तृतीय एवं चतुर्थ चरण जो कि सम होता है उसमें सात सात मात्राएं होती हैं। उदाहरण है, अवधि शिला का उर पर था गुरु भार, तिल तिल काट रही थी दीर्घ जलधार जलधर। ठीक है, अवधि शिला का उर पर था गुरु भार और तिल तिल काट रही थी दीर्घ जलधर। यह आपका बारहवें है। और बारहवें में जो होता है इसमें आपके बारह बारह मात्रा होता है प्रथम और तृतीय चरण में और तृ सॉरी दूसरे चरण नहीं नहीं तृतीय चरण में, ठीक है। और द्वितीय और जो चतुर्थ चरण होता है यानी दूसरा और जो चौथा चरण होता है उसमें सात सात मात्राएं होता है, ठीक है। तो बैरवे आप जान गए कि क्या है, ये अर्ध सममात्रिक छंद है और इसके प्रथम तथा तृतीय चरण में बारह और दूसरे तथा चौथे में सात सात मात्राएं होती है। उलाला की बात करें तो उलाला आपका इसके प्रथम और तृतीय चरण में पंद्रह पंद्रह मात्राएं होती हैं तथा द्वितीय और चतुर्थ यानी दूसरे और चौथे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। तो पहला और तीसरा आपके पंद्रह पंद्रह मात्राओं वाला होगा, दूसरा और चौथा आपके तेरह तेरह मात्राओं वाला होगा। वह वह भूले ना आसी बिजरा, हे शरण दायिनी देवी तू, हे मातृभूमि संतान हम तू जननी तू प्राण है। तो ये आपका एक उलाला है और इसमें पंद्रह पंद्रह मात्राएं आपके प्रथम और तीसरे चरण में होता है और तेरह तेरह मात्राएं आपके दूसरे और चौथे चरण में होता है। तो अब हम लोग बात करते हैं कि वर्ण और मात्राओं की गणना किस प्रकार से किया जाता है। तो साथियों, वर्ण और मात्राओं की गणना करते समय आपको कुछ बातों को ध्यान रखना होता है। पहली बात तो ये कि अगर आप मात्राओं की गणना कर रहे हैं, अगर वहाँ पे ह्रस्व स्वर है, ह्रस्व स्वर कौन-कौन से होते हैं? ए, ई, उ, री, ये आपके ह्रस्व स्वर होते हैं और इनकी संख्या चार होती है। ह्रस्व स्वर जो होते हैं ये एक मात्रिक होते हैं। इनकी गणना करते समय, इनकी जब आप गणना करेंगे तो इनकी गणना करते समय एक लिखा जाता है, यानी ये एक मात्रिक होते हैं। ठीक है। इसके अलावा अगर आपको दीर्घ स्वर प्राप्त होता है, अगर आपको दीर्घ स्वर मिलता है, और दीर्घ स्वर कौन-कौन से होते हैं? आ, ई, उ, ए, आई, ओ, औ। इन दीर्घ स्वरों की जब हम लोग मात्राओं की गणना करते हैं तो ये द्विमात्रिक होते हैं और इनको जब लिखा जाता है तो दो लिखा जाता है। ठीक है, इतना आपको पता होना चाहिए। ठीक, अब एक दोहा है, एक उदाहरण है, उससे हम लोग समझते हैं। ये एक दोहा है और आप लोग जानते हैं कि दोहा के प्रत्येक चरण में 24 मात्राएं होती हैं, जिसमें प्रथम और जो तृतीय चरण होता है, यानी पहला और तीसरे चरण में आपके 13 मात्राएं होती है और दूसरे, दूसरे और चौथे चरण में आपकी 11 मात्राएं होती है। ठीक है, तो एक उदाहरण है मेरे पास जो आपका दोहा है और इस दोहे से हम लोग मात्राओं की गणना करना आसानी से सीखेंगे। ठीक है, तो साथियों दोहा में 24 मात्राएं होता है। पहले दूसरे, सॉरी, पहले और पहले और तीसरे चरण में आपके 13 मात्रा होता है, दूसरे और चौथे चरण में आपके 11 मात्रा होता है। इतना आपको दोहा में पता होना चाहिए। तो चलिए इसको देखते हैं। तो देखिए, पवन में 3 मात्रा है, तनय में 3 मात्रा है, संकट में 4 मात्रा है और हरण में 3 मात्रा है। मंगल में 4 मात्रा है, मूर्ति में 5 मात्रा है और रूप में 2 मात्रा है। अगर इन सभी मात्राओं की हम लोग टोटल करें तो आपको 24 प्राप्त होगा। कहेंगे कैसे? तो देखिए, 3 3 6 हो गया, 6 4 10, 10 3 13, 13 4 आपका 17 हो गया, 17 5 12 यानी 22 हो गया, 22 और 2 आपका 24 हो गया। तो टोटल मात्रा कितना हो गया? एक चरण में 24 मात्रा हो गया। ठीक है, तो दोहा के प्रत्येक चरण में चौबीस मात्रा होता है। आई बात समझ में? अब इसका जो प्रथम और जो तृतीय यानी पहला और जो तीसरा चरण है उसमें आपके तेरह मात्रा होता है। आइए उसको भी देख लेते हैं। तो पवन में तीन, तनय में तीन, संकट में चार, हरण में तीन। अब इसको आप जोड़िए, तीन तीन छः, छः चार दस और दस तीन तेरह हुआ ना तेरह। तो पहले चरण में तेरह हो गया, उसके बाद में आपका यति है यानी कामा है, ठीक है। तो दूसरा ये हो गया। तीसरा चरण देखिए, तीसरे चरण में देखिए तीन तीन छः, छः चार दस, दस तीन तेरह, यहाँ पे भी आपका तेरह मात्रा हो गया। तो पहले और तीसरे में तेरह मात्रा होता है, है ना। दूसरे और चौथे की बात करें, दूसरा देखिए आपका ये है और चौथा आपका ये है। तो चार पाँच नौ और नौ दो ग्यारह हुआ ना ग्यारह मात्रा। तीन तीन छः, छः पाँच ग्यारह हो गया ग्यारह मात्रा। आ गई समझ में बात? तो पहले और तीसरे में तेरह, दूसरे और चौथे में ग्यारह। तो ये है दोहा। और इस प्रकार से हम लोग सभी छंदों की मात्राओं की गणना करते हैं, ठीक है। तो साथियों आज की इस क्लास में बस इतना ही। और आज की इस क्लास में हमने छंद के बारे में बात किया, जो प्रमुख छंद हैं जैसे चौपाई हो गया, रोला हो गया, उलाला हो गया, दोहा हो गया, है ना, सोरठा हो गया, इन सभी के बारे में हमने बात किया। और इनसे संबंधित जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो आपके इसी प्रकार से पूछे जाते हैं। आपको एक दोहा या एक चौपाई दे दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सा छंद है, ठीक है। तो अगर आपको ये नियम, इन मात्राओं की गणना करना अगर आपको आता है तो आप आसानी से बता सकते हैं। तो साथियों आज का यह क्लास आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। क्लास अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, अपने सभी साथियों में शेयर कीजिए और हाँ साथियों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you very much. जय हिंद, जय भारत।